नमस्कार दोस्तों, Technical Farming में आपका फिर से स्वागत है। सरकारी संस्थानों के जानकार वैज्ञानिक और किसान आपस में मिल जाएं तो कमाल हो सकता है। इसी का उदाहरण है ये खेत। हरियाणा के रोहतक जिले के निडाना गांव के सत्येंद्र सिंह का ये खेत है और मेरे साथ हैं डॉक्टर जेपीएस डबास, आईएआरआई पूसा के वैज्ञानिक हैं। इनकी देखरेख में यहाँ सत्येंद्र जी ने धान उगाया और उसके बाद कितना बदलाव आया कुछ सत्येंद्र जी बताएंगे और कैसे ये बदलाव आया डॉक्टर जेपीएस डबास इस बारे में बताएंगे। तो चलिए देखते हैं कितना खर्च कम हुआ, कितनी अच्छी पैदावार होगी और किसानों को इससे कितना लाभ हो सकता है। ये हैं डॉक्टर जेपीएस डबास, आईएआरआई पूसा में वैज्ञानिक हैं। इन्होंने राष्ट्रीय समेकित नाशीजीव प्रबंधन अनुसंधान के साथ मिलकर हरियाणा के रोहतक जिले के निडाना गांव को गोद लिया और यहां 3000 एकड़ धान की फसल को अपनी देखरेख में उगवाया। इन्होंने किसानों को केवल बेहद जरूरी रासायनिक खाद और सही कीट प्रबंधन करने का तरीका बताया। कृषि वैज्ञानिकों की देखरेख में धान उगाने से निडाना गांव के किसानों को कितना लाभ हुआ, सुनिए यहाँ के किसान की जुबानी।
आज हम निडाना गांव में खड़े हैं और ये गांव एक ऐसा गांव है जिस गांव के अंदर भारतीय कृषि अनुसंधान पूसा नई दिल्ली एवं राष्ट्रीय केंद्र जो हमारा समेकित कीट प्रबंधन वाला है, ये दोनों मिलकर काम कर रहे हैं। और यहाँ पे हम किसान को चाहते हैं कि हम उनको बताएं किस तरह से समेकित कीट प्रबंधन अपना के वो अपनी लागत कम कर सक-, कर सकते हैं, उत्पादन बढ़ा सकते हैं और उत्पाद की गुणवत्ता भी बहुत अच्छी पैदा कर सकते हैं। हमारे साथ आज सत्येंद्र जी हैं। सत्येंद्र जी, आप बहुत दिनों से धान की खेती करते आ रहे हो, तो जो इस साल की है और पहले किया था, इसमें दोनों में क्या अंतर है?
जी। पहले तो हम चार कट्टे तक यूरिया डालते थे और डीएपी डालते थे। अब आप जब से आए हमने उससे आधा कर दिया यूरिया, डेढ़ से दो कट्टा पे आ गई इस बार। ना डीएपी डाला और सिंगल सुपर के दो बैग डाल दिए, ना ही कोई स्प्रे की जरूरत पड़ी है अभी तक।
और कीड़े कीड़े जो आपके पहले बहुत तंग करते थे, इस बार कीड़ों का क्या हाल है?
ना कीड़े इस बार कोई नहीं, ज़्यादा नहीं आए कुछ भी। पत्ता लपेट हल्की ही आई थी, वो अपने आप ख़त्म होगी।
हाँ हाँ, तो आपने अभी एक जो लगाया है, आपने हमने जैसे बताया था कि ये आपके जो स्टेम बोरर है या जो हम कहते हैं जो गोद गोद के अंदर जो कीड़ा हो जाता है उसके लिए है, तो आपको इसका कुछ लाभ दिखाई दे रहा है?
हाँ जी। जी। हाँ हाँ, इसमें रोज़ाना एक दो कीड़ा आ जाता है।
तो इससे इसका मतलब कीड़े का जो संख्या कम है, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है।
जी। ना ना ना।
तो आप पहले कितने स्प्रे करते थे एक एकड़ में और अब इस बार कितने स्प्रे किए?
तीन स्प्रे करते थे हम धान में, कम से कम तीन स्प्रे।
कम से कम, और इस बार
इस बार तो स्प्रे की ज़रूरत पड़ेगी नहीं शायद मेरे को।
जरूरत नहीं पड़ेगी, यानी कि आपको स्प्रे के पूरे के पूरे पैसे बच जाएंगे और जो धान होगा उसके अंदर जहर का भी अंश नहीं रहेगा, क्योंकि जब हम जहर डाल ही नहीं रहे तो उसकी संभावना और कम हो जाएगी।
नहीं, इस बार नहीं करेंगे। हाँ। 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 हाँ हाँ हाँ।
तो जैसा किसान सत्येंद्र ने बताया कि वैज्ञानिकों के सही मार्गदर्शन में धान की फसल उगाने से इनका काफी खर्चा बच गया। कम रासायनिक खाद और बेहद कम पेस्टिसाइड से धान उगाने के लिए क्या करना होगा, सुनिए डॉक्टर डबास से।
अच्छी फसल के लिए सबसे पहली बात है आपको स्वस्थ बीज का प्रयोग करना है, बीज उपचार करना है और बीज उपचार दो चीज़ों से करना है, जीवाणु खाद से भी करना है और हमारी जो फफूंदीनाशक दवाई है उनसे भी करना है। इसमें दवाई का भी प्रयोग कर सकते हैं, हमारे बहुत सारे जैविक फफूंदनाशक है जैसे ट्राइकोडर्मा विरिडी है, सुडोमोनास है, उसका प्रयोग कर सकते हैं।
और उसके बाद में सही समय पर रोपाई करनी है, यानी कि रोपाई के लिए पौध जो है आपकी 20 से 25 दिन में खेत में लग जानी चाहिए। आप इतने दिन में लगाएंगे तो उसमें फुटाव अच्छा होगा, अच्छी उसमें फसल आएगी। और रोपाई का सही दूरी सही मेंटेन करनी है, 6 से 8 इंच से ज़्यादा उसमें पौधे से पौधे की दूरी नहीं रखनी है, क्योंकि जितने ज़्यादा पौधे होंगे, सही मात्रा में पौधे होंगे, उतनी अच्छी पैदावार मिलेगी। उसके साथ साथ में जैसा कि सत्येंद्र जी ने सूडोमोनास का प्रयोग किया है, ट्राइकोडर्मा विरिडी का प्रयोग किया है, साथ साथ में हमारा ट्राई ट्राइकोकार्ड का प्रयोग किया है, फेरोमोन ट्रैप का प्रयोग किया है और खाद की जो एन पी के हम तीनों खाद कहते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, उसका संतुलित प्रयोग किया है, जिससे कि आज इनकी फसल बहुत ही बेहतरीन खड़ी है। और मैं उम्मीद करता हूं कि बाकी किसान भी ऐसी फसल पैदा करने की कोशिश करेंगे। तो इसमें और क्या सुधार की संभावना है जिस बार जो आपने किया है?
सुधार की पहले से प्योद अच्छी तरह बन नहीं पाई इसकी, क्योंकि आप लेट आए तब तक प्योद बना चुके थे हम, तो इस बार प्योद से ही शुरू कर देंगे, अगली बार तो पूरा इसी से काम करेंगे जो आप बताएंगे।
हाँ हाँ हाँ, पूरा इसी से करना है।
जी।
तो सत्येंद्र जी ने अभी बात की है कि जो हमारी जो छोटी मोटी कमी रही है वो प्योद की रही है, और प्योद की कमी इसलिए रही क्योंकि हम लोग इनसे लेट अप्रोच कर पाए और किसान जो उससे पहले अपने धान के बीज की बुआई कर चुका था और किसान थोड़ा बीच में ये भी संशय में था कि ये पूसा संस्थान वाले कितने बार आएंगे, कैसे गाइड करेंगे। लेकिन जब हमने सत्येंद्र जी का काम देखा है तो उससे देखने को मिला है कि, कि सत्येंद्र जी का जो खर्चा है वो खाद का लगभग आधे से भी कम हो गया है, दवाइयों का पूरा का पूरा पैसा बच गया है, इन्होंने किसी प्रकार के रसायन का अभी तक प्रयोग नहीं किया है, फसल बहुत स्वस्थ लग रही है और हमें आप उम्मीद है कि आगे भी दवाई की आवश्यकता ना पड़े और पैदावार भी अच्छी आएगी, गुणवत्ता भी अच्छी होगी और साथ-साथ में हम जो वातावरण है उसको भी प्रदूषित नहीं किया है, तो वातावरण का भी बचाव हो गया, साथ-साथ में किसान के पैसे बच गए, उपभोक्ता को अच्छे किस्म का चावल मिलेगा और अगर ये चावल एक्सपोर्ट में जाएगा तो भारत का नाम और ज़्यादा रोशन होगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे जितने भी किसान भाई हैं जो खासकर बासमती चावल की पैदा करते हैं, वो इस बातों का ध्यान रखते हुए, सत्येंद्र जी का अनुसरण करते हुए टाइम पे बुआई करेंगे, बीज का सही से उपचार करेंगे, रोपाई ठीक से करेंगे, संतुलित मात्रा में खाद का प्रयोग करेंगे। दवाई का प्रयोग तभी करना है जब कोई एक्सपर्ट बताए और आपको लग रहा हो कि आपकी फसल के अंदर कीट या बीमारी ज़्यादा प्रकोप कर रहा है। अन्यथा जो भी हमारे समेकित कीट प्रबंधन के तरीके हैं, जैसे खरपतवार प्रबंधन, आपका फेरोमोन ट्रैप का प्रयोग करना, आपका ट्राइकोकार्ड का प्रयोग करना, लाइट ट्रैप का प्रयोग करना, ये ऐसे प्रयोग हैं और जब संतुलित मात्रा में खाद डालेंगे तो कीट और बीमारी का प्रकोप अपने आप ही कम हो जाएगा। मैं उम्मीद है कि हमारे सभी दूसरे किसान भाई जो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं वो भी इसी किस्म की अब कार्य प्रणाली अपनाएंगे और अपनी खर्चा बचाएंगे, अच्छा लाभ कमाएंगे और देश के विकास में भागीदार बनेंगे।
तो दोस्तों, जैसा आपने देखा, डॉक्टर जेपीएस डबास के निर्देशन में किसान ने बहुत अच्छा काम किया, खर्चा घट गया है। मेरा आपसे अनुरोध है कि आप प्राइवेट किसी जानकार की बजाय आप सरकारी संस्थान के जो पढ़े लिखे अच्छे जानकार वैज्ञानिक हैं उनसे संपर्क करके अपनी फसल में वही डालें जो वो रिकमेंड करते हैं। इससे आपका खर्चा शर्तिया बचेगा और पैदावार अच्छी होगी। फिर से अनुरोध है, सरकारी संस्थान और किसान मिल जाएंगे तो बहुत अच्छा परिणाम आएगा। नमस्कार, जय हिंद।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।